हालो फ्रेंज वेलकम बैक टू मैं चैनल तो राइट नाओ मैं पहुंच चुका हूँ मरूती सुजुकी इंडस्टल एरिया फेज वन मौडर्न आटो मॉबाइल में तो आज हम मरूती सुजुकी द्वारा लॉंच दे नई एस्प्रेसो को रिव्यू करने जा रहे हैं उसका वॉकराउंड उसमें क्या-क्या फीचर्स हैं क्या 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 उसमें न्यू इंटर्ड्यूस किया है मरूती सुजुकी ने जो की बोला जा रहा है कि मिनी एस्जुवी है मरूती सिजुकी द्वारा क्लेम किया जा रहा है तो यह उसका वाकराउंड है यह उसकी साइट प्रोफाइल है और इसका वाकराउंड अभी मैं करके दिखा रहा हूँ आपको इसकी कैसी लुक्स हैं आउटसेट लुक्स कैसी हैं तो six इसके color wise variants हैं और six इसके feature wise variants हैं LXI, standard VXI, VXI plus, manual transmission और automatic gear transmission के साथ आते हैं और side से मैं इसकी बात कर लेता हूँ height है इसकी standard और LXI with 13 inches tire के साथ 1549 mm और 1564 mm है 14 inches wheels के साथ और यह है इसकी आगे से bulky look और देख सकते हो आप बहुत ही एक जबर्दस look आ रही है तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ इसकी engine specifications की 1 liter displacement के साथ आता है और produce कर रहा है 50 kilowatt का पार और 90 newton meter का talk produce कर रहा है जो की एक बहतरीन है अपने आपने अपने अपनी segment में बहतरीन है quid के comparison में निकालीगी है यह उसके बात तो front से आपको twin chamber headlamps मिल जाएंगे बीच में indicators भी inserted है और अगर मैं accessorized version की बात करता हूँ तो उसमें आपको यहाँ पे chrome finish भी मिलेगी और आगे से profile बिल्कुल एक महिंदरा Scorpio की तरह look देता है देखो कितना बल्की है और front से काफी bold और SUV inspired look आती है और walk around अगर मैं यहाँ पर accessorized version की बात करता हूँ तो यहाँ पे आप DRL लगवा सकते हो accessory में as a accessory लगवा सकते हो और front से बहुत ही एक dashing और एक appealing look आती है इस car की और side से मैं बात कर लेता हूँ यह VX side plus variant है तो इसमें आपको 14 inches के wheel cap के साथ आपको tire मिलेंगे इसके tires मिल रहे हैं और यहाँ पे आपको side पे indicators मिल जाएंगे ORVM में आपको indicator नहीं मिलेंगे आपको top end variant में भी और यह आगे से कुछ wipers है यहाँ पर मैं side profile के अगर इस गाड़ी की बात करता हूँ तो side profile पे आपको काफी height और एक काफी एक compact सी look आएगी इस segment में और आपको body color door handles मिल जाएंगे इसमें और इसकी height काफी appealing है 1564 mm है ground clearance की अगर मैं बात करता हूँ तो 190 mm का ground clearance है although brochure जो provide किया है उसमें आपको ground clearance नहीं लिखिया तो 190 mm इसकी जो height है तो काफी एक confident figure है back side से बात कर लेता हूँ तो आपको यहां पे आपको c-shaped कुछ tail lamps मिलेंगी आपको और यहां पर espresso की badging है और पीछे maruti suzoo की badging है और यहां से side से आपको नीचे reflectors मिल जाएंगे और इसमें आपको हर variant में आपको पीछे sensors मिलेंगे parking sensors आपको हर variant में मिलेंगे standard है और यहां से एक अच्छी है यहां पर आपको tail lamp मिल रही है brake tail lamp मिलेगी roof तो side से अगर मैं बात करता हूँ इसकी length की तो यह 3565 mm इसकी length रहेगी और width इसकी 1520 mm इस range इसकी vary करती है 3.69 lakhs base standard variant और 4.91 आपको top end variant पड़ेगा इस आर एक्स शोरूम चंडिगट की prices हैं अब बात कर लेता हूँ इसके interiors की so interiors की look इस प्रकार से है doors के control पर मैं बात कर लेता हूँ यहां पर आपको मिल जाएगा door unlock और unlock का option मिल जाएगा और यहां पर आपको top end variant में भी manual OR VMs के control मिलेंगे और नीचे आपको यहां पर one liter की bottle holder pocket के साथ map holder मिल जाएगा यहां पर speakers हैं और अंदर बैटके अब मैं इसकी बात करता हूँ क्या कुछ offer कर रही है जैसे ही मां अंदर बैटता हूँ तो मुझे एक supreme सी feel आती है और इसके जो monotony है मरूती सुजूकी की उससे हटके इन्होंने कुछ इस बार देखना को मिल रहा है सेंटर कंसोल दिया है बहुत एक अच्छी लुक अंदर आ रही है बॉडी टोंड आपको एस इवेंट्स मिल जाएंगे और सेंटर कंसोल भी आपको बॉडी टोंड मिलेगा और जो steering पे mounted है control वो आपको top end variant में मिलेंगे और कुछनिंग की मैं बात कर लेता हूं तो कुछनिंग जादा तो मैं नहीं कहूंगा पर इस सेग्मेंट की हिसाब से कुछनिंग काफी अच्छी लगी मुझे और stereo mounted controls मिल जाते हैं आपको इसमें audio और voice controls मिल जाते हैं call taking rejecting facility आपको top end variant ओफर करता है और आपको इसमें body toned AC vents मिल जाते हैं और यहां पर आपको headlamps के controls हैं उसके बाद अगर मैं बात करता हूं इसके center console system की यहां पर आपको AC vents से body tone नहीं मिलेंगे और यह जो round shape disc का center console system है मुझे बहुत impressive लगा एक supreme सी look और unique बात यह है कि यहां पर आपको windows के control मिल रहे हैं with 17.78 cm की आपको screen मिल रही है यहां पर जो की offer android autoplay जैसे की सारे करते ही हैं और manual AC controls मिलते हैं आपको इसमें top and variant में भी और नीचे की मैं बात करता हूं यहां पर आपको कुछ पर्स वगरा रखने की जगा मिलती है और इसके साथ आपको यहां पर मिलते हैं कुछ cup holders और five speed manual transmission gearbox मिलता है आपको यह है handbrake का lever और यह है passenger seat की cushioning भी ठीक ठाक है इस segment के हिसाब से यहां पे आप रख सकते हो अपने पर्स वगरा coins वगरा रख सकते हो dual airbag system आपको offer करता है safety features से और यह है glove box जो की ठीक ठाक है जादा तो मैं नहीं कहूंगा और यहां पर upper side में बात करता हूँ यह sunshade है इसमें आपको कोई भी vanity mirror नहीं मिलेगा यह आपको inside आपको lamb मिल जाएगा cabin lamb मिल जाएगा और यहां पर this side sunshade मिल जाएगा आपको safety features की मैं बात करता हूँ इसमें आपको ABS with EBD मिल जाएगा standard variants में भी आएगा driver side airbag मिलेगा seal belt remainder है reverse parking sensor है speed alert system है काफी सारे safety features के साथ यह equipped है तो बात करता हूँ मैं rear seat के door handles की तो इसमें आपको top and variant में भी आपको automatic window control नहीं मिलेगा manual ही मिलेगा और अंदर से यह काफी कुछ offer करती है आपको तो जैसे ही मैं इस गाड़ी के अंदर बैठता हूँ तो high height होने की वज़ा से मुझे height में कोई problem नहीं आती है और leg room भी इसमें काफी sufficient है पर हालांकि पीछे दो लोग बहुत ही comfortable तरीके से बैठ पाएंगे तीन जो इसमें आपको headrest मिलते हैं वो भी इसमें top end variant में भी आपको adjustable नहीं मिलेंगे और मैं अंदर की बात करता हूँ तो मैं काफी headroom मुझे मिलता है और यह है इसका back seat से front का cabin look जो की एक बहुत ही एक appealing और supreme look दे रहा है center round console सिस्टम मुझे बहुत अच्छा लगा इसका एक unique सा idea है मरुती सुजूकी का इस बर change किया है इन्होंने और यहां पर आपको normal headrest मिलेंगे back side से अब मैं इसकी अगर boot space की बात कर लेता हूँ मैं यहां से निकल के तो boot space इसका मुझे offer हो रहा है 270 liters का जो की एक hatch pack segment में काफी अच्छा है और quid के मुकाबले भी काफी अच्छा है और deep है इसका boot space तो आप अराम से अपने luggage वगारा carry कर सकते हो top end variance में आपको parcel tray भी offer होती है so at the end मैं इसकी fuel efficiency की बात करता हूँ तो maruti Suzuki claim करता है 21.7 kmpl जो की एक अपने आप में एक confident figure है तो आज के लिए friends इतना ही maruti Suzuki की espresso आपको कैसी लगी इसका review कैसा लगा इसके features कैसे लगे आप मुझे comment करके बता सकते हैं इसकी test drive बहुत ही जल्द मैं आपके लेके आउँगा तो जब तक के लिए आप बने रही है मेरे साथ और till then bye bye good night check care